हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। आवाज़ सही आ रही होगी बता देना क्योंकि थोड़ा सा गला ख़राब है आज। तो राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी का एक और मॉडल पेपर करेंगे, सुपर फास्ट सीरीज। जैसा कि आप जानते हैं ये सीरीज सिर्फ रिवीजन करवाने के लिए है कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन है वो रिवीजन करवाया जाए। तो तेरह मार्च को आपका एग्जाम है, टाइम बहुत कम है, तो जो भी आपका स्कोर बने इस टेस्ट में कमेंट करके बता दीजिएगा। और पहले वाले अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाइए, जहां पर आपको पहले की जितने भी टेस्ट हैं वो सारे मिलेंगे। और पीडीएफ अगर आपको लेना हो रिवीजन करने के लिए, जो कि आप लेंगे ही, राइट, वो मिलेगी आपको टेलीग्राम पर। ये नाम सर्च कर लेना Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको लिंक भी मिल जाएगा, तो वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। तो चलिए करते हैं शुरुआत। टॉप इक्यावन क्वेश्चंस हैं और टारगेट रखते हैं कि इक्यावन में से कम से कम आप आज चालीस क्वेश्चन हैं वो सही करें। पहले कि कालीबंगा किस नदी के किनारे विकसित है और कौन से जिले में? कालीबंगा एक सभ्यता है जो सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष जहाँ से मिले थे, ये घग्गर नदी के किनारे पर है। तो आप कह सकते हैं घग्गर नदी भी कह सकते हैं, इसे सोतर नदी भी कह सकते हैं, सोतर नदी है, इसे देवस्वती नदी भी कहते हैं। तो सारी हो गई है, ठीक है। सोतर नदी, घग्गर नदी, देवस्वती नदी, मृत नदी, ठीक है, पाकिस्तान में इसे हाकरा नदी कह देते हैं। तो इन सभी नदियों के किनारे पर है, यानी एक ही नदी के सारे उपनाम है। और कालीबंगा की खोज की थी अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ बावन के दौरान। सांगानेर जो कि जयपुर में है, यहाँ पर राज्य का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कब बना था? ये दो हज़ार पाँच में बना था। बी आपका सही आंसर। हस्त कागजी उद्योग केंद्र भी है सांगानेर में, सांगानेरी प्रिंट भी है। और विश्व का सबसे बड़ा भूमिगत पुस्तकालय है पोकरण जैसलमेर में, ठीक है। लेकिन ये किसके नेतृत्व में बना था ये बताना है। ये हरवंश सिंह निर्मल के नेतृत्व में। ज़्यादातर क्वेश्चन आपका ये आता है कि विश्व का सबसे बड़ा भूमिगत संग्रहालय है कहाँ पर? जैसलमेर में है और हरवंश सिंह निर्मल के नेतृत्व में इसका निर्माण हुआ था। चलिए, राजस्थान में राष्ट्रीय लॉ यूनिवर्सिटी जोधपुर जिले में है, लेकिन जोधपुर में कहाँ पर है पर्टिकुलर जगह बतानी है। तो लॉ यूनिवर्सिटी है मंडोर में, और मंडोर कहाँ पर है? जोधपुर। माना जाता है ये रावण का ससुराल था, ठीक है, किंवदंती है ऐसा। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला का सर्वाधिक और सबसे कम न्यूनतम विस्तार है किस जिले में? अरावली पर्वतमाला टोटल एरिया छह सौ बानवे किलोमीटर है, जिसका राजस्थान में है पाँच सौ पचास किलोमीटर, यानी टोटल का अस्सी प्रतिशत। सबसे ज़्यादा विस्तार है इसमें उदयपुर वाले क्षेत्र में, और सबसे कम है वो अजमेर वाले एरिया में आता है, ठीक है। और सबसे ऊंचा भूभाग सिरोही वाले क्षेत्र में कह सकते हैं, तो बी आपका सही। वह दुर्ग राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के दुर्ग के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। देखो राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, एक नंबर पर चित्तौड़गढ़ वाला और दो नंबर पर है सोनार किला यानी जैसलमेर वाला, दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कह सकते हैं। वो दुर्ग जो ढाई साकों के लिए प्रसिद्ध है, सबसे ज़्यादा निन्यानवे बुर्ज बने हुए हैं।
और दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि कोटा और झालावाड़ जिले में है, वर्तमान में इसका नाम है मुकुंदरा हिल्स पार्क कर दिया गया है, लेकिन इसे पहले किस नाम से जाना जाता था? पहले इसका नाम हुआ करता था राजीव गांधी नेशनल पार्क, जिसे भी मुकुंदरा हिल्स पार्क कहते हैं, दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। देखो यहाँ पर एक चीज नोट कीजिएगा, ज्यादातर जब ये क्वेश्चन आता है तो एक एक जिला पूछते हैं, तब आपको कोटा करना है, दोनों दे रखे तो कोटा झालावाड़ दोनों है। फतेह सागर और पिछोला झील को जोड़ने वाली झील कौन सी? दोनों ही उदयपुर में है, और इस झील को रूप सागर झील के द्वारा जोड़ा जाता है, तो सी आपका सही। अरणा झरना नामक जलप्रपात जो है ये कहाँ पे बना हुआ है? अरणा झरना जलप्रपात है ये कहाँ पे बना हुआ है? ये बना हुआ है जोधपुर में, तो सी आपका सही। अगला है कि प्रदेश में अंतः प्रवाह की सबसे छोटी नदी यानी आंतरिक जल प्रवाह की सबसे छोटी नदी जो है वो है काकने नदी, ठीक है, काकनी नदी कह दीजिए, काकने नदी कह दीजिए, इसी को कह सकते हैं मसूरदी नदी। ये जैसलमेर में है जो कि एक झील का निर्माण करती है जिसे कहते हैं बुद्ध झील, और सबसे बड़ी आती है आंतरिक जल प्रवाह की वो है गगर नदी। अगला है कि हाड़ौती के पठार या लावा के पठार में राज्य की कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो लगभग 11% जनसंख्या निवास करती है। मगरा लोक कला मंडल का मुख्यालय कहां पर बना हुआ है? तो मगरा लोक कला मंडल का मुख्यालय अजमेर में, यानी एक आपका सही। और राज्य में वार्षिक वर्षा का औसत कितना है? देखो यहां पर एक ऑप्शन समझना आप लोग, औसत वर्षा है वो होती है सत्तावन पॉइंट पाँच एक सेमी औसत वर्षा है। तो ऑप्शन में आपको सत्तावन मिल सकता है, अट्ठावन मिल सकता है, सत्तावन अट्ठावन मिल सकता है। तो यहाँ पर एक भी सही है, बी भी सही है, दोनों ही सही है, तो हम करेंगे ए बी दोनों, ठीक है, दोनों ही लगभग पास में है तो दोनों ही सही करेंगे। लेकिन अगर यहाँ पर ऑप्शन ए बी दोनों वाला नहीं होता तब हम बी कर देते। राजस्थान में सर्वाधिक ओलावृष्टि किस जिले में होती है? वो सबसे ज्यादा होती है जयपुर जिले में। और कालिदास ने किस नदी को अंतःसलीला कहा था? अंतःसलीला कहा था लूनी नदी, जो कि नाग पहाड़ अजमेर से निकलती है, पश्चिमी राजस्थान की मुख्य नदी, जिसे खारी मीठी नदी भी कहते हैं। उमेद सागर और नाहर सागर नामक बांध कहाँ पे बना हुआ है? तो उमेद सागर और नाहर सागर बांध है भीलवाड़ा में। नाहर एक नरते भी है भीलवाड़ा का। जलचरों की बस्ती के नाम से किस अभ्यारण्य को जाना जाता है? जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य को कहते हैं। और बनेडा यानी भीलवाड़ा में किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ से तांबे का उत्पादन होता है। तांबे की वैसी सबसे बड़ी खान है खेतड़ी, जो कि झुंझुनू में है, झुंझुनू को तांबा जिला कहते हैं। राजस्थान में सूती मिलों की संख्या कितनी है? तो लगभग तेईस है पहली, ठीक है, सूती मिलों की संख्या कितनी है? तेईस। और मालवी गोवंश नस्ल किस जिले में पाली जाती है? तो कोटा वाले क्षेत्र में यानी हाड़ौती वाले क्षेत्र में कह सकते हैं। मालवी बोली भी है, मालवी बोली बोली जाती है प्रतापगढ़ में, चित्तौड़गढ़ में और कोटा वाले क्षेत्र में, और मालवी एक नस्ल भी है। अगला कि बहरोड पशु मेला कहाँ पर बढ़ता है? बहरोड है अलवर में, तो अलवर में बढ़ता है। और यहीं पर अहीरवाटी बोली भी बोली जाती है बहरोड मुंडावर के क्षेत्र में।
चंपाकली, चंपलड़ी, मंडली नामक आभूषण शरीर के किस अंग के गले में पहने जाने वाले आभूषणों के नाम है। और कलीला दमना की चित्रशैली के दो पात्र हैं, ये मेवाड़ चित्रशैली के दो प्रसिद्ध पात्र हैं। मेवाड़ चित्रशैली जो राजस्थान की पहली प्रारंभिक और प्राचीन चित्रशैली मानी जाती है। मयूर बीड़ी कारखाना या फिर कह दीजिए बीड़ी के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है, तो नवाबों की नगरी टोंक है। ओके, राजस्थान का एकमात्र नृत्य जो बिना वाद्य यंत्र के होता है, एकमात्र तो नहीं कह सकते लेकिन बिना वाद्य यंत्र के होता है वाल नृत्य, और ये गरासिया जनजाति के द्वारा किया जाता है, गरासियों का घूमर कहलाता है ये। सी आपका सही आंसर। ओके, दीपावली पे किए जाने वाला नृत्य कौन सा? एकमात्र नृत्य राजस्थान का जो दीपावली पर किया जाता है वो है पेजन नृत्य। पेजन नृत्य होता है वागड़ में, वागड़ यानी डूंगरपुर बांसवाड़ा वाले एरिया में, तो डी आपका सही। और तोरावाटी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? देखो राजस्थान के सर्वाधिक लोगों के द्वारा बोले जाने वाली एक बोली है ढूंढाड़ी बोली, जो कि ढूंढाड़ क्षेत्र में जयपुर के आसपास में बोली जाती है, आसपास में बोली जाती है। और उसी की उपबोली आती है तोरावाटी, जो कि सीकर वाले क्षेत्र में, जो कि जयपुर के साथ सीमा बनाता है, ठीक है। और तोरावाटी एक नदी का प्रवाह क्षेत्र भी है, कांतली नदी जो कि सीकर की खंडेलों की पहाड़ियों से निकलती है, उसका प्रवाह क्षेत्र भी है। राजस्थानी भाषा की लिपि बता दीजिए कौन सी है। राजस्थानी भाषा की लिपि जो आती है महाजनी या पुराणिक भी कह सकते हैं, तो बेस है दोनों कर दीजिए, बी आपका सही, सॉरी एक आपका सही। और देवनारायण जी के बचपन का नाम क्या है? देवनारायण जी जो राजस्थान के लोक देवता हैं, उनका नाम है उदय सिंह जी, ठीक है। और गुर्जर जाति के आराध्य देव माने जाते हैं ये, इनको हम किसका अवतार मानते हैं? विष्णु भगवान का अवतार मानते हैं। ओके, धनोप माता का मंदिर राजस्थान में कहाँ पर है? ये संगरिया जो कि भीलवाड़ा जिले में, बी आपका सही। यथाशक्ति शब्द में कौन सा समास है? यथाशक्ति यानी अव्ययभाव समास का उदाहरण है ये, एक आपका सही। चलिए त्रिफला संख्यावाचक हो गया, और संख्यावाचक समास होता है वो कौन सा? द्विगु समास है। तो त्रिफला में कौन सा है? द्विगु समास यानी सी आपका सही। ओके, रहा खर्च का सही सामासिक विग्रह करना है आपको। राह खर्च यानी रहा के लिए खर्च, रहा के लिए खर्च, तो राइट आंसर बी है। ओके, रात्रि शब्द के उचित पर्यायवाची बताना है कि रात्रि के कौन कौन से पर्यायवाची हैं। यामिनी, त्रियामा, स्या, तो कौन सा हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन ठीक है, सारे ही जो हैं वो रात्रि के पर्यायवाची हैं, तो राइट आंसर आपका बी है। ओके, मल्ले सब क्या पर्यायवाची शब्द बताना है कि इनमें से कौन सा है, यानी चंदन को कहते हैं, तो पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा? चंदन, यानी बी आपका सही। ओके, दीपक शब्द के पर्यायवाची बताने हैं। दीपक यानी प्रदीप, दिया, दीप, एक नंबर वाला ऑप्शन ठीक है इसका। अगला है कि इनमें से निम्न में से जो एक दूसरे के विलोम शब्द नहीं है उन्हें बताना है। सुबोध का दुर्बोध होता है, ठीक है। योगी का भोगी, ठीक है। परितोष, अप्रितोष छोड़ दीजिए। स्मरण विस्मरण ये भी ठीक है, तो सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। ओके, निश्चित का विलोम शब्द क्या होना? सुनिश्चित, निश्चित, सुनिश्चित, तो राइट आंसर आपका एक नंबर है। अगला है कि अशुद्ध विलोम शब्द की पहचान करनी है कि अशुद्ध कौन सा है? विधि, निषेध, सक्रिय, विक्रिय नहीं, क्षणिक, शाश्वत, शयन, जागरण, ये भी ठीक है, तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अच्छा, सुधर्मी शब्द में किन वर्णों से संधि हुई है? तो सुधर्मी यानी उ धन उ, ऊ धन ऊ से हुई है, तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। पनघट का संधि विच्छेद करना है। पनघट यानी पानी धन घाट, पन धन घाट या पानी धन घट या पानी धन घाट या पन धन घाट। तो पनघट का क्या होगा? पानी धन घाट, तो राइट आंसर आपका बी है। ओके, भुर्जा का सही विलोम शब्द क्या होगा? भुर्जा, भू धन ऊर्जा, भू धन ऊर्जा यानी राइट आंसर आपका सी हो जाएगा सही। ए प्रत्यय से बना शब्द बताना है कि कौन सा ए प्रत्यय। सुखी, सुख धन ई, सुखी शब्द जो है इसमें ई प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो सी आपका ठीक है। चलिए एक है अनु उपसर्ग, तो इनमें से कौन सा अनु उपसर्ग से बना हुआ है? शासन, अनुशासन, ठीक है, शासन अनुशासन में अनुपसर्ग का प्रयोग है, तो सी आपका सही। चलिए इनमें से इला प्रत्यय का प्रयोग बताना है कि कौन सा है। रस धन इला, रसीला, ठीक है, तो पहला ही शब्द ठीक है, एक नंबर आपका सही है। और उपसर्ग के प्रयोग से कौन सा शब्द बना है इनमें से, तो क्या हो जाएगा? उपेक्षा में, उपेक्षा, उपेक्षा ही है, उपेक्षा में ही उपप्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो एक आपका सही। चलिए इनमें से मिठाई शब्द का प्रत्यय बताना है कि मिठाई में कौन सा है। मीठा धनाई, मिठाई, आई प्रत्यय लगा हुआ है, तो राइट आंसर आपका सी है। अच्छा, दो या चार लड़ी के गले में पहने जाने वाला जो हार होता है वो कहलाता है आपका हांसला, यानी एक आपका सही आंसर। और इनमें से सबसे बड़ा लोकवाद्य कौन सा है? टामक सबसे बड़ा लोकवाद्य आता है, तो राइट आंसर बी। और मेवाड़ का उदाहरण किसे कहते हैं? मेवाड़ का उदाहरण कहते हैं महाराणा हमीर को, जिन्होंने सिसोदिया वंश की नींव रखी थी सोलह तेरह सौ छब्बीस में। विषम घाटी पंचानन या वीर राजा भी नहीं कहा जाता है। और मेवाड़ का विषम पितामह किन्हें कहते हैं? कुंवर चूड़ाजी को कहते हैं। राइट आंसर आपका एक नंबर है। ओके, तो ये थे इक्यावन, और जो भी स्कोर बनाए कमेंट करके बता दीजिएगा। और एक चीज़ कि हम पूरी कोशिश करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं तो कभी-कभी कोई क्वेश्चन में मिस्टेक होना पॉसिबल है, हो सकता है, लेकिन जब भी आपको किसी क्वेश्चन में कोई समस्या लगे तो आप कमेंट करके बता सकते हैं या फिर मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पेज पे, जहाँ पे भी करना चाहें, उन गलतियों को सुधार लेंगे हम जल्दी, ठीक है। तो बताने में हिचकिचाना नहीं है जब भी आपको किसी भी टेस्ट में, हालांकि कभी-कभी होता है ऐसा, ठीक है। तो लाइक शेयर कर दीजिए और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और रात को डेली आठ बजे लाइव तो आपको आना ही आना है। Thank you, तब तक मेरा गला भी ठीक हो जाएगा।